गुद्वानिंग फ्रेंज्ट्स हैपी दिवाली आज दिवाली है और सब के लिए दिवाली शुब हो मंगल में हो और आज काम पे लगने से पहले आज एक अलगी लेवल की एकसाइटमेंट और जोश होता है काम में भी वैसे थो हम पूरे साली घर को सजाते हैं बट दिवाल पेना एक अलगी मज़ा होता है सजाने का और मेरे दरना काम चल रहा था वाइट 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 वाश और पेंट और पूरा घर एक हुआ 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 था मैस हुआ पड़ा था इसी वज़े से व्लॉग्स भी नहीं आ पाए और मैंने ले लिया ब्रेक और अभी आइल ट्रा पहले वाली जो रॉनक है ना वो भी मार्केट्स में देख रही है और काफी अच्छा लग रहा है और सब लोग पहले की तरह आना जाना भी स्टार्ट कर दिया है सब लोगोंने और मतलब वो पुराना जो फेस्टिव फील है वो आ गया लास्ट येर काफी डल थी दिवाली करोना की वज़े से बट इस पार कुछ नॉर्मल लग रही है अभी पूरी तरह नॉर्मल नहीं हुई है बट स्टिल काफी बेटर है लास्ट येर के कंपरेटिवली और आप सभी दिवाली को खूब एंजॉई कीजिए खूब मज़े कीजिए और मार्केट्स में पहले जैस साथ चीजें मिल रही थी और काफी अच्छा लग रहा है मैं बहुत एक्साइटेड हो जाती हूं मार्केट घुमना ना बहुत अच्छा लगता है स्पेशली दिवाली के टाइम पे और काफी रश है सभी मार्केट्स में अल्मोस्ट रश है हैपी दिवाली कि अज्जू अपनी दिवाली लेते हुए और हैपी दिवाली ये तरसी कता है ये यहां पर शूब असेस्ट कर रहे हैं मिस्टर बराड को लाइस लगाने में और यहां पर इवान बना रहा था прям ली और इवान बहुत ठक गया है क्योंकि वह अपनी दादी से और काफी नीटली बनाई है उसने हम सिरफ फाइनल टचस दे रहे हैं और उसको कंप्लीट कर रहे हैं और अब मैं कर रही हूं पूजा की तैयारी शाम को पूजा की तैयारी करने में मुझे बहुत टाइम लग जाता है सब चीजों को इकठा करना और यह है में एंट्रिंस क लगाई है और इस तरह से ना मिट्टी की चीजों को कलेक्ट करके उनको डेकोरेट करना मुझे बहुत अच्छा लगता है यहां पे मैंने रियल प्लांट्स रखे हैं और ग्रास का एक फूट्माट यूज किया है शूरा के उपर और यह है में एंट्रिंस जहां पे मैंने लगाया है और यह दुर्गा मा की फोटो मैं कॉलकता से लाई थी और एंट्रिंस पे इस तरह से मैंने शेल्फ लगाई है आई होप आपको जरूर पसंद आएगी डिटेल्ड होम टूर विडियो मैं बाद में बनाऊंगी मैं दूंगी वो भी और यह केचन में मैंने बास् मैं मार्केट गुमने गई थी तब मैं ये नया लेकर आई हो मझे बहुत सुंदर लगा ये कपल मिट्टी का है और बॉबल है जैन के और बहुत क्यूट लग रहे है मझे आप भी बताईएगा कैसा लगा ये आपको लगा तो कर दो अपको लगा ये आपको फुमने की तो मैं नचे जशी पाइएगा कि अशी का है और बवाबाबाब आर लेक्वाबाबाब ये आपको उुमने पह ज़बलादएगा उबले के लगा ब्युबलादगा के आपको प्रक्राव झार बार बारी एक अबोलो, ओम बुर बुर्बसवाह एसे को चलो शापचे हमार पशेटर वर्ईयम बर्गो देवसरीमी यो यो ना पर चो लियाद ओम्भूर बुर्बस्वा तस्विकर अरे नियां बर्गो देवस्दी मनी ओम्भूर नावर्दोझया तस्विकर अरे नियां बर्गो देवस्दी मनी ओम्भूर वह स्विकर अरे नियां बर्गो देवस्दी मनी दियो योना प्रट्यो दया ओम बूर्ट ओम जै लक्ष्णी माता बर्या जै लक्ष्णी माता तुम सो इश दिन देवत रिष्णु विदाता ओम जै लक्ष्णी माता ओम जै जग्ष्णी शरे वाणी जै जग्ष्णी शरे बख्ञनल के हंकत चनवे दूर करे ओम जै जग्ष्णी शरे भिष्णी कार निशाओ पाप हरो देवा उस्टर दावा सी बढ़ाओ तन बंगी से जितना मैंने अपने बढ़ों को देख के सीखा है उसे साब से मैं पूझा करती हूँ कोई भी ज़ादा रिजिडिटी से मैं पूझा नहीं करती हूँ और ये ब्रास के बरतन इस बार दिवाली पे मेरे भगवान जी के लिए नए लिये हैं पूझा हो जाने के बाद अब मैं आ गई हूँ किचन में पहले मैं डिनर करवा दूँगी सब को उसके बाद बाकी के काम करूँगी और ये आज की ठाली त्योहार की special ठाली और यहाँ पे बच्चे enjoy कर रहे हैं डिनर आज नीचे बैठ के पूरे traditional style से खाना खा रहे हैं बच्चे और enjoy कर रहे हैं रोशनी का ये त्योहार आप सबके जीवन में भी खुशियां लेकर आएगा ऐसी आशा करती हूँ मैं और आप सबकी भी दिवाली बहुत अच्छी गई होगी ये व्लॉग अपडेट करने में थोड़ा टाइम लगया मुझे उसके लिए I'm really sorry कुछ technical issues की वज़े से ये व्लॉग अपडेट नहीं कर पाई मैं लेकिन आए होप के आगे बहुत अच्छे से व्लॉग्स टाइमली आएंगे और यहाँ पे बच्चे आ गए हैं अब अपनी दादी के घर और enjoy कर रहे हैं पटाके इवान अभी छोटा है इसलिए पटाकों का उसको शौक है और यहाँ पे वो थोड़े बहुत पटाके चला रहा है I hope यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा वीडियो किसी भी रीजन पर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिएगा शेयर करिएगा मैं मिलती हूँ आपको एक और इंट्रस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई and love you all